श्री कृष्ण कौन है? पहले समझो। कृषिर्भूवाचक शब्द नश्च निर्वृत्ति वाचक तयोरैक्यम परम ब्रह्म कृष्ण इत्यभिधीयते। गोपाल तापनीयोपनिषद। सच्चिदानंद ब्रह्म है श्री कृष्ण तमेकम गोविंदम सच्चिदानंद विग्रहम। ध्यान दीजिए, अब वेद बोल रहा है, भगवान का शरीर सच्चिदानंद है। ईश्वर परम कृष्ण, सच्चिदानंद विग्रह। ब्रह्म संहिता भी कहती है, पाँच एक। और वेद ने कहा तैतीसवें मंत्र में गोपाल तापनीयोपनिषद में, वो सच्चिदानंद उनका शरीर है, जो वो है वही उनका शरीर है। गधे की अकल से समझो। हम लोग पंच महाभूत के हैं शरीर हाँ और हम दिव्य हैं, जीव दिव्य है। इसका जन्म नहीं होता, इसकी मृत्यु नहीं होती। न जीवो म्रियते, वेद कहता है, न आत्मा श्रुतेर नित्यत्वाच्यताभ्य, वेदांत कहता है, अजो नित्य शाश्वतोयम पुराण, गीता कहती है, कठोपनिषद कहता है। भगवान कहते हैं ना, बहुन में व्यतीतानि जन्मानी, तब चार्जुन, मेरे भी अनंत जन्म बीत चुके। चार पाँच गीता। लेकिन एक अंतर है अर्जुन, जन्म कर्म च मे दिव्यम, चार नौ।
मेरे जन्म दिव्य है। अर्जुन कहता है, है? अरे हम भी तो आज हैं। हमारा जन्म कौन प्राकृत है? नहीं नहीं। <laughs> तू प्रकृति के अंडर में है, माया के अंडर में है, इसलिए तेरा जन्म प्राकृत है। तू दिव्य है, तेरा जन्म प्राकृत है। और मैं दिव्य हूँ, मेरा जन्म भी दिव्य है। दिव्य माने मेरा शरीर मैं हूँ। देह देही भिदा नैव। पद्म पुराण भेद नहीं है मुझमें और मेरे शरीर में। इसलिए मैं कह रहा हूँ, मेरा जन्म दिव्य है। महापुरुष आते हैं संसार में, वो भी प्राकृत शरीर धारण करके आते हैं अवतार लेकर। गोलोक में रहते हैं महापुरुष, उनका भी शरीर अलग है, आत्मा अलग है। केवल भगवान ऐसे हैं जिनका शरीर भी भगवान ही है। इस बात को नारद जी ने कहा, विशुद्ध विज्ञान घनम स्वसंस्थया समाप्त सर्वार्थमोघ वांछितम स्वतेजसा नित्य निवृत्त माया गुण प्रवाहम भगवंतमीमहि। दस सैतीस तेईस भागवत। क्रीडार्थ मध्यात्म मनुष्य विग्रह गुण प्रवाहम भगवंतमीमहि। दस सैतीस चौबीस। यानी भगवान का शरीर दिव्य भगवान ही है। इसीलिए उद्धव ने भी कहा, न माता न पिता जस्य। भगवान के माँ नहीं है, बाप नहीं है, अपने आप बन गए शरीर, क्या करें बेचारे? न माँ न बाप, न भारजा, श्रीमती भी नहीं।
एक में बाद द्वितीय ब्रह्म था न, पहले अकेले थे, सबई नई बरे में, सौ, माने अकेले। न सुता दया बच्चे बच्चे भी नहीं। अरे जब श्रीमती नहीं तो बच्चे क्या होंगे? नातनियो न परस्यापि, अपना भी कोई नहीं, पराया भी कोई नहीं, अकेले थे। न देहो जन्म एवं देह भी नहीं, जन्म भी नहीं, क्योंकि स्वयं देह है, उनके देह नहीं होता। लेकिन क्रीड़ार्थ लीला के लिए स्वयं देह बन जाते हैं, स्वयं अपनी श्रीमती बन गए। क्या करें? मजबूरी। तो भगवान का शरीर दिव्य है, वो स्वयं शरीर है। ब्रह्मा कहता है, अस्याप देव बपुषो मदनुग्रहस्य स्वेच्छामयस्य न तो भूतमयस्य कोपि। दस चौदह दो। आप तो अपने आप शरीर बना लेते हैं। भूतमयस्य न। और कोई मैटर नहीं होता आपके शरीर के लिए। आप ही मैटर हो जाते हैं। आप लोग भागवत पढ़े होंगे, सुने होंगे, संक्षेप में समझ लीजिए। अवतार का प्रकरण जब हुआ तो भगवान सबसे पहले वसुदेव के मन में गए, मन में। मन में? हाँ। ये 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 इतनी लंबी क्यों की मार्चिंग? सीधे सीधे जाते देवकी के मन में। भगवान अपि विश्वात्मा भक्ता नाम भयंकर आविवेशांश भागे न मन आनक दुंदुभे।
वसुदेव के मन में जाकर बैठ गए। अब वही हेड ऑफ़िस हो गया। अब वहीं से प्लानिंग होगी क्या करना है। उसके बाद गए देवकी के मन में। मन में हृत पद्म कोशे देवक्या अधिष्ठानम चकार। ये पिछला श्लोक दस दो सोलह, भागवत। अब वहीं से सब कार्रवाई हो रही है। क्या कार्रवाई? वायुना पूर्णो माँ के पेट में हवा भरने लगे। फुटबॉल आप लोगों ने देखा है ना? वो पिचका होता है, उसमें जितनी बार हवा भरो, धीरे धीरे धीरे, अरे गुब्बारा जैसे होता है। तो माँ समझ रही है, बच्चा आ गया पेट में। और जो जो लक्षण होते हैं गर्भिणी के, वो भी कर रहे हैं, मन में बैठ के। जैसे उल्टी होती है और कहीं ये वो खाने को मन करता है, अलूल जलूल। माए जानती है, वो सब फीलिंग हो रही है। और कुछ नहीं पेट में, वायु। हृत पद्म कोशे देवक्या। हृदय में बैठे हैं और हवा भर रहे हैं। इसी प्रकार नौ महीने एक बार और भर दिया हवा, अब सातवां महीना हो गया। अब एक बार और, अब आठवां महीना हो गया। सत्वोपन्नानि सुखा बहानी सताम भद्राणी मुहुखलानाम। दस दो उन्तीस उनका शरीर वही है। सत्वम विशुद्धम श्रयते भवान स्थित शरीरिणाम श्रेय उपायनम बपु। दस दो चौतीस। उनका शरीर दिव्य है, सच्चिदानंद है।
इसके बाद क्या हुआ? जैसे हवा लीक कर जाए साइकिल में, किसी में तो वो पिचक जाता है ना। <clears throat> वैसे ही जो पेट था देवकी का, उसके हवा निकाल दिया, उस हवा का जो मेन कनेक्शन था वो हृदय में था ठाकुर जी के हाथ में। खाली हो गया पेट। कुछ आश्चर्य हुआ माँ को, ये क्या हुआ? अब बच्चा बच्चा तो हुआ नहीं, ये कहाँ गया बच्चा? और तम अद्भुतम बालकम अंबुजे क्षणम चतुर्भुजम शंख गदार्जुदायुधम। दस तीन नौ, चार भुजा से सोलह वर्ष के सामने खड़े हो गए पिताजी। <laughs> ये बच्चा जी पिताजी बन गए और सब हथियार युक्त चक्र भी। और सामने जेल में प्रकाश हो गया कमरे में। हल्का हल्का माँ को कष्ट न हो। अरे चक्र का प्रकाश होता <laughs> तो, तो सबकी आँखें चली जाती। तो माँ ने समझ लिया। <clears throat> ओ हमने बर मांगा था ना। वही है आ गए। माँ ने कहा आपको तो हमने बेटे के रूप में मांगा था ये बाप के रूप में आ गए। उन्होंने कहा मैं इसलिए आया हूँ इस रूप में कि अगर मैं डायरेक्ट बेटा बनता तो तुझको डाउट रहता क्या ये भी वही पिछले बच्चों की तरह कोई होगा। इसलिए मैंने कहा मैं पहले बता दूँ कि मैं कौन हूँ, फिर मैं बच्चा बनूँगा, ताकि तेरी बुद्धि में पक्का विश्वास रहे जो बर मांगा था वही आए हैं। इसके पहले और बच्चे हुए हैं ना जिसे कंस ने मार डाला, तो मैया समझती ये भी कोई बच्चा ऐसे ही होगा।
तो स्तुति वगैरह किया। नन वसुदेव जी ने त्वत्तोस्य जन्म स्थिति संयमान विभो बदंत्यनिहाद गुणाद विक्रिया त्वईश्वरे ब्रह्मणिनो विरुध्यते त्वदाश्रयत्वादुपचर्यते गुणई। दस तीन उन्नीस। आप तो इच्छा रहित है। हाँ। और फिर भी जन्म लेते हाँ। आपको तो कोई गुण है नहीं, निर्गुण है, माइक गुण तो है नहीं कोई, क्योंकि प्रकृति से परे है। हाँ। और फिर भी गुण के कार्य करते हैं, ये जन्म वगैरह। हाँ। हाँ आप में दो विरोधी शक्तियाँ हैं ना, योग माया और माया। इसलिए ऐसी बातें होती स्वाभाविक है। माँ ने भी स्तुति किया, रूपम यत्प्राहुरव्यक्तमाद्यम ब्रह्म ज्योतिर्निर्गुणम निर्विकारम सत्ता मात्रम निर्विशेषम निरीहम सत्वम साक्षात विष्णु रध्यात्म दीप दस तीन चौबीस। जो आप निर्गुण, निर्विशेष, निराकार रूप से बताए गए हैं, वही आप हमारे सामने इस समय विष्णु रूप में, कृष्ण रूप में खड़े हैं। बड़ा आश्चर्य है कि जिसके एक रोम में अनंत कोटि ब्रह्मांड समा जाता है, वो मेरे छोटे से गर्भाशय में कैसे रहा? अभी मैया को यही भ्रम है कि मेरे गर्भाशय से निकल के बाहर खड़ा हो गया। विश्वम जदे तत् स्वतनौ निशांते यथावकाशम पुरुष परो भवान। बिभर्ति सोयम मम गर्भगो भू अहो नृलोकस्य विडम्बनम ही तत्।
दस तीन इकतीस। अच्छा महाराज, ठीक है, सब जो कुछ है, अब आ जाइए वही जो मैंने मांगा था। उपसंघर विश्वात्मन नदो रूपमलौकिकम। ये शंख चक्र गदा पद्म और ये भगवान विष्णु वाला रूप, इसको समाप्त कीजिए महाराज, अब बच्चे बन जाइए हमारे। दस तीन तीस। बस फिर क्या बन गए? भय प्रकट कृपाला। हो गया। वो चाहे रामावतार हो, चाहे कृष्णावतार हो तो ये दिव्य शरीर से ही वो सामने आए थे। पेट में कुछ नहीं था। गर्भे च वायुना पूर्ण। तो भगवान का अवतार भृत्यानुकंपित धिये गृहीत मूर्ते। तीन अट्ठाईस उनतीस, भागवत। भृत्य के लिए, दास के लिए भगवान वो देह अपने आप वाला सच्चिदानंद विग्रह देह धारण करते हैं। तो ये बात पहले आप बुद्धि में भर लीजिए कि भगवान का शरीर भगवान ही है। सच्चिदानंद ब्रह्म श्री कृष्ण सच्चिदानंद ब्रह्म उनका शरीर। इसलिए भगवान कह रहे हैं अर्जुन से, जन्म कर्म च में दिव्यम, चिदानंदमय देह तुम्हारी, विगत विकार ज्ञान अधिकारी। तो इस प्रकार हमारे इष्ट देव भगवान श्री कृष्ण का शरीर दिव्य है। अब दिव्य शरीर का कैसा होता है रंग, ये कोई पूछे, चुप।
दिव्य शरीर का रंग पूछता है। संसार में तो जितने रंग हैं, वो सब प्रकृति के हैं। अब मैं कैसे समझाऊं तुझको? तो महापुरुषों ने धोखा दिया हम लोगों को। ने कहा, नील सरोरुह नील मणि। <laughs> अरे, नीला कमल तो रोज देखते हैं हम। उसको देख के क्या जनक जी भूल जाएँगे अपनी निर्विकल्प समाधि? नीलमणि, ये नील बादल, ये एग्ज़ाम्पल दे रहे हैं महापुरुष लोग, क्या करें? कैसे समझावे हम लोगों को? दिव्य वस्तु तो हम लोगों ने कभी देखा नहीं। <laughs> आधार, एक आइडिया जिसे कहते हैं हल्का सा, इसके लिए ये सब शब्द हैं और उस शरीर का रंग फंग सब अलौकिक है, बुद्धि से परे है, भगवत प्राप्ति के बाद आप देखेंगे, लेकिन तब भी बता नहीं सकते। बस देखेंगे, वो शब्द ग्राह्य नहीं है। तो भगवान की अनंत शक्तियाँ हैं, अनंत रूप है, सर्वव्यापक है, सर्वज्ञ है और दिव्य देह वाले हैं। वो ऐसे हमारे इष्ट देव हैं, उनको प्राप्त करना है।